जी चोविस्तास एक पाउल पुढे तुम्हें एक खुप मोठा आदर्शवाद मानटा है असने वाट्टा अप्लेला हाँ आदर्शवाद आता कालबाईया जालेला है गांदीन चा यूग गेलेला है अपन स्विकारत का नहीं अश्या प्रकारे जर ही एक नवीन व्यवस्ता आले लिए ही एक सिस्टेम आले आता ते मिलता है तो एका बिजनेस मोडल सब आगे है ही तुभी तुम्हें ज़र की तुभी काया यूतातira आपन से श्विक्रत काम है बाइसा को ना ना नकोई पन पोईसा किती हावावा मी यहाँ कट्ट प्रैक्टिस चा क्यों पईशयाक मांगल लागना चेकारन माझे माला स्वताला माज़ा क्लास मेट ची कमपेर करता नहीं माजा वर्ग मित्र जो टीचर जाला जो क्लास जाला जो शिपाई जाला ज जाला जो शेतकर जाला तो कितीच कर नहां है जागान चा किंती इतके आपधा है प्रैक्टीस मरे यह यह परन्त आर्धी जवानी खर्च जाली लियासते असा असताना त्याचा जागेचे पैसे वसूल करना करता तरी त्याला किमान शुर्वात केले अंतर प्रैक्टीस जोरात चालना करता मुणू अशा काही कुबडयान चा आधार नाई का गयावाला है हास परदेचा परना में तुमचार की पिड़ी स्विकारत का नहीं? मला आज सुदा लोक मनता तुम बॉंबीद गेले से काई जाला सा परना आम वेल साटिस्वाइड आधा महाल कारना अपले संउशो दने खेडा मदे जे चांग लवी ती शेहरात हुचे कांते जो मोठा आईश्य हे फक्त कैपिटल ताय करने मदे कर्ज फेड़ना मदे जात तुमी नंतर चा पिडितले डॉक्टरात तुमी आम चा पिडितले डॉक्टरात माला तुमी सांगा आज चा पिडितले डॉक्टर हे पूर्ण पणे व्यावसाई कि वा धन्देवाई के जाले ले आहे ते समोर आले ले पेशन्ट चा नेमको प्रोफेशन काये त्याचे इ जर पेशन्ट आचा कड़े, सप्लायर मनुद बगतो है, पर डॉक्टर नी आचा कड़े ग्रहक मनुद बगिला तो चुकला कुट है, इंडियन मेडिकल असोसियेशन ला आक्षे पासेचा कारानस नहीं है माला एकस प्रश्ण पड़तो कि अपन यहां सग्या चर्चे परन्त आलो कसे वर्ल्ड मेडिकल असोसियेशन नी 1948 साली अपलाला एथिक्स दिले तानंतर अपन इंडिया मदे एथिक्स 2002 मदे पुन्हा रिविजन केला अपन पुन्हा वंटो है कि Consumer Protection Act मदे आला हां Consumer Protection Act आले आने निश्ची तस बर्याज गोश्टी बिघडला चांगले डॉक्टर्स ना पन स्वताहला वाचवने साथी कही वेडे स्वाटू लागला कि हो मी एविदेंस बैस प्राक्टिस करावी मी मलेरिया ची गोडी देतास ताना खरस तेचा ब्लड सैंपल मदे येताई की नाई काही रिपोर्ट तरस मी देऊ नहीं देला ता उध्या हां पेशेंट माला कोलटात ग्यून जाना अश्या सरक्या प्रश्णान मुडे डॉक्टर्स फार काल जी पूर्वग प्राक्टिस कराई चा मारगाला लागले तैचा मधे इन्वेस्टिगेशन निश्चित वाडली जी पूर्वी इतकी नाहीं लागत सत्य उडियाता करता है तसा अध़लून येता निश्चित तस बट आई डोंट थेंग की यहां कारणास तव अपला काई प्राक्टिस बिघण लिलिया है डोक्टर्स नी फार वे अवसाइक होड़ाची गरज नाही करन बूण है नोबिल प्रोफेशन आहें ते तसस रहाव इट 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 जो नोबिल कॉलिंग आमचा जो सिंबॉल आहे तो सुधा चुकला अधी रेड क्रॉस होता तो अपन काडला त्यानंतर सद्ध्या जो दोन स्नेक्स आणी दोन विंग्स वाला वापरला जाते है चाहताथ होता अणी दोन विंग्स वाला जो आहे तो मर्कुरी चाहताथ असे ही रोमन हिस्ट्री आहे अणी मर्कुरी ऑजब पर्सर वो यूस्ट्व तो सपोर्ट में जो मर्चंट सानी चक का हाईवे ला प्राक्टिक सेल्समान असाइचे अणी चो रसाइचे अशाना सपोर्ट करणाना तो मर्कुरी होता अट्याचा हाता मदे जो सिंबॉल होता तो चुकून मेडिकल फ्राइटरेटी वापरत आलिये गेले काही वर्षा अणी तो बदलावाई हां साथी मजे गेले तीन वर्षा प्रहतना सालुए मी आवर आर्टिकल्स लिले यंदा चा डॉक्टर्स डेला हां सिंबॉल मी एचे स्टिकर्स करूद आम चा डोंबेली चा ब्रांच ल मुझे एडारे बेनेफिट से तेता निश्चित द्यावे लागता अग्दी साधी गोष्ट सांगते की निवबान बेबी चा नापी मदे आपन जर एक टिशू पेपर ठेवला तेचे यूरिन जे त्या सोख होता त्या उड़ा साध्या त्या टिशू पेपर वरून अशी मेटाबॉलिक डिशूर्डर साथा पिक अप करता है जर आप लेकड़े टेकनोलोजी आली नाही ता आपन बर्याश्या मुलाना चांगला ट्रीटमेंट पसुन आपन वंचित ठेवतों महें सगा देला जी टेकनोलोजी आहे ती निश्चित महागा है ती मशीनरी निश्च अपन जाता त्या गणिता मदे कधितरी कही लोकांचा मनात अशा भावना यह उन अशी कृत्य घड़त अस्तिल पंड सगेज्च डॉक्टर्च वाइट एसमी मानत नहीं कही ठीकाणी अशा घटना घड़त अस्तिल पंड त्याही थामवाव्या काही ठीकाणी आशा घटना घड़त अस्तिल सगे डॉक्टर का वाइट नस्ताथ प्रत्यकला एका ताराजुद मोजू नका प्रत्यक डॉक्टर आशा प्रकारची काली कृत्य करत नस्तो प्रत्यक स्कैनिंग सेंटर हे केवल पेशेंटला लुटायला आलेल नस्त चोटी-चोटी पूर्वी नर्सिंग होम होती जी आप्याला नेबर हुड हीलिंग सेंटर होती ती आलेकड़े बंद पड़त साली और त्या कॉर्परेट इन्वेस्टर्स मुले मोठ्या पड़ा कॉर्परेट हाउसेस मुले एकवेल सांगली रुगन सेवा मिला लिया सेल पंट्यास बोरवर आशा प्रकारचा घातक समाज विरोधी आशा प्रकारचा कुरुत्याना चालना मिला लिका जी चोविस्तास एक पावल पुढे